हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स मेरे चैनल में आपका स्वागत है। कैसे हो फ्रेंड्स आप? फ्रेंड देखिए, मैं आज आपके लिए एक सुंदर सा सिंपल सा डिज़ाइन लेके आई हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये तिरछा तिरछा सा, ये टेढ़ा टेढ़ा सा ये डिज़ाइन गया हुआ है। ये देखिए फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को आप जेंट्स फुल sweater में डालें, जेंट्स हाफ sweater में फ्रंट में डालें, ladies sweater में डालें, जैकेट, मफलर, बच्चों के ड्रेस, किसी भी प्रोजेक्ट में आप इसे अप्लाई कर सकते हो। फ्रेंड्स, ये काफ़ी सुंदर बन के आता है। मैंने इसे क्रीम कलर में बनाया हुआ है। आप किसी भी कलर में बना लें, चाहे लाइट कलर हो चाहे डार्क कलर हो, सभी में ये डिज़ाइन दिख जाता है। ठीक है, ये उल्टी तरफ से डिज़ाइन इस तरह दिखता है और ये सीधी तरफ से। फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन जो हमारा सीधी तरफ से स्टार्ट होगा और चार फंदे इसमें डिज़ाइन किया, दो फंदे उल्टे हैं। ये चार फंदे डिज़ाइन किए हैं, दो फंदे उल्टे हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसमें 26 फंदे डाले हुए हैं। चार सिलाइयों का मैंने बॉर्डर बनाया हुआ है। ये इसकी राइट साइड है। देरी ना करते बताती हूँ कि डिजाइन किस तरह बनाएंगे। एक फंदा मैंने उतार लिया, धागा अंदर किया, एक दो फंदे उल्टे, फिर धागा बाहर किया। अब एक दो फंदे, अब इस फंदे को हम इसको ऐसे, इसको हम आगे ले आएंगे, दूसरे फंदे को आगे ले आएंगे और आगे वाले फंदे को हम पीछे ले जाएंगे। फिर इसको इस तरह सीधा और इसको भी सीधा करके बना देंगे। अब ये दो फंदे जो हैं, अब पीछे वाले फंदे को हम पीछे से आगे ले आएंगे और आगे वाले को पीछे ले जाएंगे। ये देखिए, ये देखिए, अब धागा अंदर किया, एक दो फंदे उल्टे, फिर धागा बाहर किया। अब देखिए फ्रेंड, एक दो, दूसरा फंदा जो पीछे वाला उसको हम ऐसे, ये आगे वाले को इसको दूसरी सिलाई में ले लेंगे और इसको हम इस तरह आगे लाके इस तरह एक और अब इसको दो। ये देखिए फ्रेंड्स, अब ये जो है दो फंदे जो हैं इनको पीछे से, पहला फंदा हम इसको इस तरह इसको पीछे ले जाएंगे और पीछे से फंदा हम ले आएंगे इसको आगे इस तरह। ये देखिए, ये ये चार फंदों का डिजाइन है। फिर धागा अंदर किया, एक फंदा उल्टा, दूसरा फंदा उल्टा, फिर धागा बाहर किया, ये एक दो। अब इस फंदे को हम लेंगे, ये देखिए इस तरह, और अब हम इस फंदे को इसको सीधा करके इस तरह बना लेंगे। फिर हम इस फंदे को भी बना लेंगे। अब हम इन दो फंदों में से ऐसे पीछे से सिलाई डालेंगे इस तरह और इस फंदे को ऐसे कर लेंगे।
फिर इसको बना लेंगे, फिर बाद में हम इसको बनाएंगे। धागा अंदर किया, एक फंदा उल्टा, दूसरा उल्टा, धागा बाहर किया। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने पहला फंदा पीछे ले आए और पीछे वाला फंदा हम आगे ले आए, इसको सीधा करके बना लिया, फिर दूसरे फंदे को भी सीधा करके बना लिया। अब हम ये जो दो फंदे हैं इनमें से हम क्या करेंगे, इस फंदे को आगे वाले फंदे को पीछे ले जाएंगे और पीछे वाले फंदे को हम आगे ले आएंगे इस तरह। ये, ये देखिए, फिर धागा अंदर किया, एक फंदा उल्टा, दूसरा उल्टा और ये लास्ट वाला फंदा। ये देखिए हमारी फर्स्ट रो बन के तैयार हो गई। सेकंड रो उल्टी तरफ की एक फंदा हमने उतार लिया। अब हमने ये दो फंदे उल्टे बनाए हैं सीधी तरफ से, अब हम इन्हें सीधा करके बनाएंगे। एक, दो फंदे सीधे, फिर धागा अंदर किया। ये जो चार फंदे design किए हैं इन्हें हम उल्टी तरफ से उल्टा करके बनाएंगे। दो, तीन और ये चार, फिर धागा बाहर किया। ये देखो अब दो फंदे उल्टे हैं, इनको हम एक, दो सीधा करके बनाए, फिर धागा अंदर किया। एक, दो, तीन और ये चार, चार फंदे उल्टे, फिर धागा बाहर किया, एक फंदा सीधा और ये दूसरा फंदा सीधा, फिर धागा अंदर किया। एक, दो, तीन और ये चार फंदे उल्टे, फिर धागा बाहर किया, एक फंदा सीधा, दूसरा फंदा सीधा, फिर धागा अंदर किया, एक, दो, तीन और चार, फिर धागा बाहर किया, एक, दो फंदे सीधे और ये लास्ट वाला फंदा। ये हमारी सेकंड रो बनी design की। ये देखिए फ्रेंड्स, दो फंदे हमने जो उल्ट, सीधी तरफ से हमने उल्टे लिए थे, वो उल्टी तरफ से हम सीधे करके बनाए और चार फंदे design के हमने यहाँ उल्टे करके बनाए। थर्ड रो राइट साइड से पहला फंदा उतार लिया। अब ये दो फंदे उल्टे हैं तो अब हम एक फंदा उल्टा, दूसरा उल्टा। अब यहाँ ये जो चार फंदे design किए, अब इसको हम एक फंदा और उल्टा बना देंगे। तीन फंदे उल्टे हो गए, ठीक है। अब एक, दो, तीन फंदे सीधे। अब हम क्या करेंगे, धागा बाहर करेंगे। अब ये दो फंदे जो हैं इनको इस तरह, ये दूसरे फंदे को हम आगे ले आएंगे और आगे वाले फंदे को हम पीछे ले जाएंगे, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, ये जो सीधा फंदा इससे हम उल्टा फंदा ले आएंगे अंदर। ये देखो, ये देखो इस तरह। फिर धागा अंदर किया, एक फंदा उल्टा तो एक फंदा हम यहाँ से ले लेंगे उल्टा, दो फंदे उल्टे चाहिए हमें। फिर धागा बाहर किया। अब फिर देखिए फ्रेंड्स, एक, ये देखो, अब इसको हमने सीधा करके बनाया, फिर हमने इसको भी सीधा बनाया। अब यहाँ हमने एक फंदा यहाँ से उल्टे वाले को ले लेंगे यहाँ, ये देखिए, एक सीधा और ये दूसरा, फिर धागा अंदर किया, एक फंदा उल्टा, दूसरा उल्टा, फिर धागा बाहर किया। अब दूसरे फंदे को हम आगे ले जाएंगे, आगे वाले फंदे को हम पीछे ले जाएंगे, ये देखिए ये। फिर इस उल्टे फंदे को हम आगे ले आएंगे और सीधे फंदे को हम पीछे ले जाएंगे, ये देखिए। फिर धागा आगे अंदर, फिर एक फंदा उल्टा और एक यहाँ से सीधा फंदा हमने उल्टा बना लिया, फिर धागा बाहर किया। अब देखिए फ्रेंड्स, एक फंदा हमने ये ले लिया और एक ये, एक और ये दो, फिर हमने ये इस तरह, फिर एक और ये दो, फिर हमने ये जो हमारा एक ही फंदा रहा यहाँ और ये लास्ट वाला फंदा, ठीक है। ये देखिए अब फोर्थ रो, पहला फंदा उतार लिया, एक फंदा सीधा। अब यहाँ एक ही फंदा उल्टा था तो एक ही फंदा सीधा रहा। अब एक, दो, तीन, चार, चार फंदे हमारे उल्टे, एक, दो फंदे हमारे सीधे, फिर धागा अंदर किया, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे उल्टे, धागा बाहर किया, एक, दो फंदे सीधे, फिर धागा अंदर किया, एक, दो, तीन, चार। अब फिर धागा बाहर किया, एक, दो फंदे सीधे, धागा अंदर किया, एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे, फिर धागा बाहर किया, एक, दो फंदे सीधे, फिर धागा अंदर करके एक फंदा उल्टा, सॉरी एक फंदा उल्टा नहीं, तीन फंदे, ये तीनों ही फंदे हमारे सीधे हैं।
ये हमारी फोर्थ रो बनके तैयार हो गई, ठीक है। फिफ्थ रो, फिफ्थ रो में क्या करना है फ्रेंड्स, आपने पहला फंदा उतार लिया। अब हमने ये जो दो फंदे हैं यहाँ हमारा डिजाइन स्टार्ट हो जाएगा। अब हम इनको इस पीछे वाले फंदे को आगे लाके ऐसे सीधा बना लेंगे, फिर हम इसको बना लेंगे सीधा, ठीक है। अब धागा अंदर किया, एक फंदा उल्टा, दूसरा फंदा उल्टा, फिर धागा बाहर किया। अब हमने ये दूसरा फंदे को हम आगे ले आएंगे, ये देखो इस तरह, ये इस, ये देखिए ये हमारी फिफ्थ रो बन रही है, ठीक है। ये देखो ये हम पीछे ले गए और ये इस तरह, फिर धागा अंदर किया, एक फंदा उल्टा और एक फंदा यहाँ सीधे वाले से उल्टा ले लिया, ठीक है। ये देखिए इस फंदे को हम आगे ले आए और आगे वाले फंदे को हम पीछे ले गए, फिर दोनों को हमने सीधा करके बना दिया। अब यहाँ से हम उल्टा फंदा आगे ले आए, इसको हमने सीधा बना दिया, आगे वाले फंदे को हमने पीछे ले गए थे, इसको हमने सीधा बना लिया, ठीक है। ये भी हमने इस फंदे को भी हमने सीधा बना लिया, फिर धागा अंदर किया, एक फंदा उल्टा, दूसरा फंदा उल्टा, फिर धागा बाहर किया। अब हम ये तीन फंदे सीधे हैं, इनमें से दूसरे फंदे को आगे ले आए, इसको पीछे। अब इससे उल्टे फंदे को हम आगे ले आए, एक और ये दो। अब धागा एक और ये दो, और फिर इस फंदे को हम यहाँ आगे ले आए और इसको हम पीछे ले गए, ठीक है। फिर इसको बना दिया हमने। फिर हमने अब यहाँ हमारा एक भी उल्टा फंदा नहीं रहा, क्योंकि हमारे यहाँ से ये design जो है हमारा तिरछा जाता है, तो तिरछे design में यहाँ से फंदे, ये देखो ऐसे हो गया ये, ठीक है। और यहाँ से हमारा design स्टार्ट हो रहा है। ये देखो फ्रेंड्स, पहला फंदा उतार लिया, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे उल्टे, एक, दो फंदे सीधे, धागा अंदर किया, एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे, एक, दो फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे, एक, दो फंदे सीधे, धागा अंदर किया, दो, तीन, चार, और ये दो फंदे सीधे। अब यहाँ हमारे दो फंदे उल्टे बन गए और ये पहला वाला फंदा, ठीक है। ये हमारी सिक्स छठी सिलाई बन गई। अब सातवीं सिलाई में हमने क्या करना है फ्रेंड्स, पहला फंदा उतार लिया, धागा बाहर ही रखना है हमने, ठीक है। अब हमारा एक फंदा यहाँ सीधा आ गया। अब हमने एक फंदा यहाँ से उल्टा और इस तरह ये एक फंदा, ये देखो, फिर धागा, फिर एक फंदा उल्टा, ये उल्टा, फिर धागा बाहर किया। अब बीच वाला तीन फंदों में से बीच वाला फंदा हमने आगे ले आना, इसको सीधा बनाना है, फिर इसको भी हमने सीधा बनाना है। फिर ये देखिए फ्रेंड्स, इसको भी सीधा बना लिया और इसको भी, फिर धागा अंदर किया, एक फंदा उल्टा और एक यहाँ सीधे में से उल्टा ले लिया। फिर ये देखिए दूसरा फंदा आगे ले आए और आगे वाला फंदा हमने पीछे कर दिया, फिर दोनों को हमने सीधा बना लिया। अब यहाँ से हम एक फंदा उल्टा ले लेंगे और सीधे वाले फंदे को पीछे कर देंगे इस तरह, ये देखिए। फिर धागा अंदर किया, दो फंदे उल्टे, ये सीधा बन गया, ये भी सीधा बन गया और ये भी सीधा बना लिया और ये चार फंदे सीधे। फिर धागा अंदर किया, एक फंदा उल्टा, दूसरा उल्टा, फिर धागा बाहर किया। फिर इस फंदे को हम यहाँ आगे ले आए, एक और दो। अब यहाँ हमारा एक ही फंदा रहा और ये लास्ट वाला, ये देखिए। अब ये डब्बी जो हमारी यहाँ खत्म हो रही है और यहाँ से स्टार्ट हो रही है।
देखिए पहला फंदा उतार लिया, फिर एक फंदा उल्टा, दूसरा उल्टा और तीसरा उल्टा, फिर ये दो फंदे हमारे सीधे आ गए। फिर धागा अंदर की तरफ किया, दो तीन और ये चार, फिर धागा बाहर करके दो फंदे सीधे, फिर चार फंदे उल्टे, एक दो फंदे सीधे, एक दो तीन चार फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे और ये एक दो तीन और ये लास्ट वाला फंदा। ये हमारी एट्थ रो बन के तैयार हो गए। नाइन्थ रो, नाइन्थ रो में पहला फंदा उतार लिया। अब हमने, अब हमारी पूरी डब्बी यहाँ से बन गई। ये देखो फ्रेंड्स, इसको इस तरह एक और ये दो। अब ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह एक और ये दो, फिर धागा अंदर किया। अब एक ही फंदा उल्टा रहा तो एक हमने आगे से ले लिया। ये देखिए फ्रेंड, एक फंदा सीधा, दो फंदे सीधे। अब यहाँ से हमने उल्टा फंदा आगे ले आए पीछे से, एक सीधा दूसरा सीधा, फिर धागा अंदर किया, एक दो, एक दो, ये देखिए फ्रेंड्स, एक दो, फिर धागा अंदर किया, एक और दो, फिर धागा बाहर किया, एक दो और ये एक दो, एक दो, फिर हमारे यहाँ ये इस तरह, ये देखो ये नाइन्थ रो हमारी बन गई। टेंथ रो, टेंथ रो में फ्रेंड्स आपने एक दो फंदे उल्टे, दो सीधे, दो उल्टे, चार फंदे उल्टे, एक, दो फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे, एक, दो फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, फिर एक, दो, एक, दो, तीन, चार और ये लास्ट। ठीक है, ये हमारी टेंथ रो बन गई। इलेवेंथ रो, इलेवेंथ रो में पहला फंदा हमने उतार लिया। अब हमारा एक फंदा यहाँ उल्टा हो गया। ठीक है, अब हमने ये देखिए फ्रेंड, एक इनको आ, आगे कर लिया, आगे वाले फंदे को पीछे कर लिया। अब हमने इनको भी चेंज कर दिया, एक और ये दो, फिर एक ये फंदा उल्टा और ये अगला फंदा उल्टा, फिर धागा बाहर किया, फिर एक फंदा, दो फंदे, एक फंदा, दो फंदे, फिर एक, दो फंदे उल्टे। फिर देखिए फ्रेंड्स, ये हमने बीच वाला फंदा आगे ले आए और इसको आगे वाले को पीछे कर दिया। ये उल्टा फंदा हम आगे ले आए, इसको बनाया, फिर हमने इसको बनाया, फिर धागा अंदर किया, एक, दो फंदे उल्टे। ये देखिए फ्रेंड्स, बीच वाला सीधा धागा हम फंदा हम आगे ले आए और आगे वाला फंदा हमने पीछे बनाया। अब उल्टा फंदा हम आगे ले आए, ये देखिए, ये अब दो फंदे उल्टे और एक फंदा हमारा सीधा और ये लास्ट वाला, ये देखिए। अब ट्वेल्व रो, ट्वेल्व रो में फ्रेंड्स पहला फंदा, दूसरा, दूसरा फंदा उल्टा, धागा बाहर किया, एक, दो फंदे सीधे, धागा अंदर किया, एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे, एक, दो फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे, एक, दो फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे, एक, दो फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये एक फंदा सीधा। अब ये, ये देखो, ये हमारी ट्वेल्व रो बन गई। थर्टीन रो, थर्टीन रो में क्या करना है फ्रेंड्स, हमने एक फंदा, अब हमारे जैसे हमने स्टार्ट में बनाए थे उसी तरह हमारे यहाँ दो फंदे उल्टे आ गए। ये देखिए फ्रेंड्स, पीछे वाला फंदा हमने पहले बना लिया, आगे वाला हमने फिर बनाया, फिर दो फंदे उल्टे, फिर धागा बाहर किया। ये देखिए बीच वाला फंदा हम आगे ले आए, इसको हमने आगे बना लिया, फिर हमने दूसरे फंदे को बनाया। इसी तरह हमने पीछे वाले फंदे को आगे, इसको इस तरह, एक, दो, एक, दो, एक, ये देखो फ्रेंड्स इस तरह, एक, दो, एक, दो, ये देखिए अब हमारे यहाँ भी दो फंदे उल्टे आ गए और एक फंदा, ये देखो जैसे हमने यहाँ स्टार्ट किया था उसी तरह हमारे यहाँ भी। अब देखिए फ्रेंड्स, एक फंदा उतार लिया, दो फंदे हमारे सीधे, ये फोर्टीन सिलाई, एक, दो, तीन, चार, एक, दो, एक, दो, तीन, चार, एक, दो, एक, दो, तीन, चार, दो फंदे सीधे, दो, तीन, चार, ये दो फंदे सीधे, ये हमारी फोर्टीन रो बनके तैयार हो गई। ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए फ्रेंड, हमने जब डिजाइन शुरू किया था तो हमने एक फंदा उतारा था, दो उल्टे थे और चार फंदे आपस में बदले थे, ठीक है। इसी तरह हमारा ये देखो यहाँ से यहाँ घट गया और ये डिजाइन यहाँ खत्म हो गया और यहाँ से शुरू होके ये यहाँ, अब हमारे फिर यहाँ एक फंदा उतार लिया, दो फंदे उल्टे आ गए। इस तरह ये अब हमारी यहाँ से ये ये हमारी जैसे ये डब्बी खत्म हो गई, वैसे हमारी अब आगे ये डब्बी खत्म होगी और एक डब्बी यहाँ से फिर स्टार्ट होगी, ठीक है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन अच्छा लगा तो प्लीज़ अपने सवाल और सुझाव कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो अच्छा लगने पर फ्रेंड लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी जरूर करें। धन्यवाद, बाय बाय।